हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैप्टन मिलर मूवी के 10 दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे Guntur Kaaram और hanuman मूवी के भी 10 दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और बात करेंगे इन तीनों मूवी में से कौन सी मूवी ने ज़्यादा कमाई कर ली है और कौन सी मूवी रह चुकी है पीछे, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कैप्टन मिलर मूवी के बारे में। तो कैप्टन मिलर मूवी को आज रिलीज हुए 10 दिन हो चुकी है, लेकिन ये मूवी अपने बजट के हिसाब से एक डिसेंट कलेक्शन कर, लेकिन कैप्टन मिलर मूवी पहले दिन पर भी एक डिसेंट ओपनिंग ले चुकी थी। कैप्टन मिलर मूवी को आप लोगों ने देख लिया तो आप लोगों को ये मूवी कैसे लगी आप लोग comment बॉक्स में comment करके बता सकते हैं। जहां जिस तरह से इस मूवी ने कलेक्शन करके दिखाया है, जो कि पूरी तरीके से रिकॉर्ड तोड़ तो नहीं कर सकते, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक कलेक्शन कर चुकी है, लेकिन अपने बजट के हिसाब से ये मूवी आगे निकल चुकी है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी के स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले हैं धनुष के साथ प्रियंका अरुल मोहन देखने को मिलने वाली है। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट है लगभग 50 करोड़ के आसपास और इस मूवी ने अपने बजट से ज़्यादा कलेक्शन कर चुकी है और ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या रिकॉर्ड बना पाती है, आप लोगों को क्या लगता है आप लोग comment करके बता सकते हैं। और इस मूवी को तमिल के अलावा कन्नड़ा और हिंदी लैंग्वेज में रिलीज किया गया था और इस मूवी ने तीनों लैंग्वेज में एक डिसेंट कलेक्शन की, लेकिन इस मूवी ने अपने बजट के हिसाब से ठीक ठाक कलेक्शन कर चुकी और इस मूवी की आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन भी निकल कर आ चुकी है। तो चलिए आप सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। और इस मूवी ने आठ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया इकतालीस करोड़ सैंतालीस लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में इंडिया ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है सैंतालीस करोड़ सत्तर लाख। और इस मूवी ने आठ दिनों में ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया है चौदह करोड़ अस्सी लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है बासठ करोड़ पचास लाख। और इस मूवी का बजट केवल पचास करोड़ है और इस मूवी ने अभी तक वर्ल्ड वाइड बासठ करोड़ पचास लाख की कलेक्शन कर चुकी है। अब बात कर लेते हैं इस मूवी की नौवें दिन की इंडिया नेट कलेक्शन की। तो इस मूवी ने नौवें दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था एक करोड़ और इस मूवी ने नौ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है बयालीस करोड़ सैंतालीस लाख। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के दसवें दिन की कलेक्शन की, आज की कलेक्शन की। तो आज के दिन पर है संडे और आज के दिन पर सभी मूवी की कलेक्शन में जंप देखने को मिलती है और इस मूवी के कलेक्शन में भी जंप देखने को मिल रही है और ये मूवी आज के दिन पर लगभग एक करोड़ तीस लाख का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर सकती है, आप लोग comment करके बता सकते हैं।
तो चलिए आप बात कर लेते हैं Guntur Kaaram मूवी के 10 दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। Guntur Kaaram मूवी को आज रिलीज हुए 10 दिन हो चुकी है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर लगातार रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। अब देखते हैं ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या रिकॉर्ड बना पाती है। आज के दिन पर संडे है और आज के दिन पर इस मूवी के कलेक्शन में भी जंप देखने को मिल रही है। जैसे कि संडे के दिन पर सभी मूवी के कलेक्शन में जंप देखने को मिलती है और Guntur Kaaram मूवी के कलेक्शन में भी आज जंप देखने को मिल रही है। और देखते हैं आगे आने वाले दिनों में ये मूवी कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर क्या रिकॉर्ड बना पाती है। देखा जाए तो इस मूवी ने पहले दिन पर तो एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग ले चुकी थी, लेकिन इस मूवी की कलेक्शन दूसरे दिन से ही ड्रॉप होना शुरू हो चुकी थी। लेकिन इस मूवी की कलेक्शन ज़्यादा ड्रॉप नहीं हुई है और ये मूवी लगातार डिसेंट कलेक्शन कर रही है अभी भी। अब देखते हैं कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट की। तो इस मूवी के स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले हैं महेश बाबू के साथ श्रीलीला देखने को मिलने वाली है। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट लगभग 150 करोड़ के आसपास था और इस मूवी को केवल तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज किया गया था और इस मूवी ने तेलुगु लैंग्वेज में तो एक डिसेंट कलेक्शन कर चुकी है। अब देखते हैं ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और क्या कमाल कर पाती है। देखा जाए तो इस मूवी की कलेक्शन ठीक ठाक निकल कर आ चुकी है। अपने बजट के हिसाब से ये मूवी ठीक ठाक कलेक्शन कर रही है और ये मूवी आगे आने वाले दिनों में बॉक्स ऑफिस पर हिट भी हो जाएगी। देखते हैं ये मूवी कब तक हिट हो पाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी की आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी की आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन भी निकल कर आ चुकी है और इस मूवी ने आठ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 111 करोड़ पाँच लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया है 130 करोड़ 40 लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया है 30 करोड़। जहां बात कर लेते हैं इस मूवी के आठ दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने आठ दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है 160 करोड़ 40 लाख और इस मूवी ने नौवें दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था तीन करोड़ पच्चीस लाख और इस मूवी ने नौ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 114 करोड़ 30 लाख और इस मूवी ने नौवें दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया था तीन करोड़ पचास लाख के आसपास और ये मूवी नौवें दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर चुकी थी लगभग तीन करोड़ पचहत्तर लाख के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी की दसवें दिन की कलेक्शन की, आज के कलेक्शन की। तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर ये मूवी लगभग चार करोड़ का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। और आप लोग Guntur Kaaram मूवी को हिंदी में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं आप लोग comment करके बता सकते हैं। अब बात कर लेते हैं hanuman मूवी के बारे में। तो hanuman मूवी को आज रिलीज हुए दस दिन हो चुकी है और ये मूवी तो बॉक्स ऑफिस पर रुकने का नाम ही नहीं ले रही है और ये मूवी लगातार रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है और ये मूवी अपने बजट से कहीं ज़्यादा की कमाई कर चुकी है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट भी हो चुकी है। अब देखते हैं आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर क्या रिकॉर्ड बनाने वाली है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में 200 करोड़ या फिर 300 करोड़ की कमाई कर लेगी? आप लोग comment करके बता सकते हैं। जिस तरह से इस मूवी की कलेक्शन निकल कर आ रही है, जो कि बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं हो रही है और इस मूवी की कलेक्शन बढ़ते ही जा रही है। अब देखते हैं ये मूवी कितने करोड़ की कमाई कर पाती है लाइफ टाइम और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर 2024 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाएगी या फिर नहीं, आप लोगों को क्या लगता है? और आप लोगों ने हनुमान मूवी को देख लिया है तो हनुमान मूवी आप लोगों को कैसे लगी, आप लोग comment बॉक्स में comment करके बता सकते हैं। और साथ ही ये भी बता सकते हैं हनुमान मूवी की पार्ट टू मूवी को देखने के लिए आप लोग कितने एक्साइटेड हैं, ये भी comment करके बता सकते हैं। हनुमान मूवी के सामने साउथ की कई बड़ी बड़ी मूवी रिलीज हुई थी, लेकिन सभी मूवी को पछाड़ते हुए हनुमान मूवी आगे निकल चुकी है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर लगातार रिकॉर्ड तोड़ कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर नए नए रिकॉर्ड बनाते जा रही है। तो चलिए आप सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी की स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले तेजा सज्जा के साथ अमृता अय्यर देखने को मिलने वाली है। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट लगभग सत्तर करोड़ के आसपास था और इस मूवी को तेलुगु, तमिल, मलयालम और कन्नड़ा के साथ इस मूवी को हिंदी में भी रिलीज किया गया था पैन इंडिया लेवल पर। और इस मूवी ने सभी लैंग्वेज से अच्छी कलेक्शन की और इस मूवी की कलेक्शन लगातार बढ़ती ही जा रही है। अब देखते हैं कितने करोड़ की कमाई कर पाती है बॉक्स ऑफिस पर। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन के बारे में। बात कर लेते हैं इस मूवी के आठ दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन निकल कर आ चुकी है और इस मूवी ने आठ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है निन्यानवे करोड़ पचासी लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में इंडिया ग्रॉस कलेक्शन कर लिया एक सौ पंद्रह करोड़ सत्तर लाख और इस मूवी ने आठ दिनों में ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया है चालीस करोड़ और इस मूवी ने आठ दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है एक सौ पचपन करोड़ सत्तर लाख। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी की नौवें दिन के इंडिया नेट कलेक्शन की, तो इस मूवी ने नौवें दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था चौदह करोड़ पच्चीस लाख और इस मूवी ने नौ दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया एक सौ चौदह करोड़ दस लाख और इस मूवी ने नौवें दिन पर इंडिया ग्रॉस कलेक्शन कर लिया था लगभग चौदह करोड़ पचास लाख के आसपास और इस मूवी ने नौवें दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया था लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी की दसवें दिन की कलेक्शन की, आज की कलेक्शन की। तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर ये मूवी लगभग सोलह करोड़ का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टीमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन भी आना बाकी है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाए? और आप लोगों ने कैप्टन मिलर, Guntur Kaaram और हनुमान मूवी को देख लिया है तो इन तीनों मूवी में से कौन सी मूवी ज़्यादा अच्छी लगी आप लोग comment करके बता सकते हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन कॉल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारे सब वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में।